सनातन धर्म के अनुसार सप्ताह के सातों दिन किसी न किसी देवी देवता को समर्पित है। गुरुवार का दिन भगवान विष्णु को समर्पित है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा के साथ साथ बृहस्पति देव की पूजा करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है और व्यक्ति की किस्मत का ताला चमकता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार भगवान विष्णु को सभी देवताओं का गुरु माना जाता है। हिंदू धर्म शास्त्रों में भगवान विष्णु की आराधना करने से जीवन में आ रही परेशानियों और समस्याओं से निजात मिलती है। वहीं अगर उपायों को विधिपूर्वक किया जाए तो व्यक्ति को आर्थिक तंगी के साथ मानसिक रूप से भी काफी राहत मिलती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार गुरुवार के दिन सबसे पहले ब्रह्म मुहूर्त में उठें और स्नान करें। स्नान करते समय ओम ब्री बृहस्पते नमः मंत्र का जाप अवश्य करें। इतना ही नहीं, नहाते समय पानी में चुटकी भर हल्दी अवश्य डाल लें। इससे जीवन में गुरु ग्रह मजबूत होत है और गुरु की वजह से उत्पन्न हो रहे बुरे प्रभावों से छुटकारा मिलता है। गुरुवार के दिन अगर आप व्रत रख रहे हैं तो इस दिन केले के पेड़ में जल अर्पित कर पूजा करनी चाहिए। ऐसा करने से विवाह में आने वाली रुकावटें दूर होते हैं। वहीं अगर आप वैवाहिक हैं और वैवाहिक जीवन में कई तरह की समस्याएं आ रही हैं तो केले के पेड़ की पूजा करने से जल्द छुटकारा मिलता है। गुरुवार के दिन स्नान आदि के बाद पीले रंग के कपड़े पहनें। साथ ही भगवान विष्णु की प्रतिमा या चित्र के सामने देसी घी का दिया जलाएं। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा सामग्री में पीले रंग के फूल, तुलसी का पत्ता जरूर अर्पित करें। पूजा करते समय माथे पर हल्दी, चंदन या केसर का तिलक लगाएं। धार्मिक मान्यता है कि भगवान विष्णु को पीले रंग की चीजें काफी प्रिय हैं, इसलिए संभव हो तो ब्राह्मणों को पीले रंग की वस्तुएं जैसे चने की दाल, पीला फल आदि का दान करें। बृहस्पतिवार के दिन सुबह के समय अपने घर के मुख्य द्वार पर चने की दाल और थोड़ा सा गुड़ रखें। गुरुवार के दिन भूलकर भी एक काम न करें। इस दिन भूलकर भी किसी को उधार न दें और न ही किसी से उधार लेने चाहिए। वहीं अगर गुरुवार के दिन आप किसी को उधार देते हैं या फिर उधार लेते हैं तो इससे आपके जीवन में गुरु की स्थिति धीरे धीरे कमजोर होती जाएगी और आपको हानि उठानी पड़ेगी।